दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग की तरफ से लॉन्च होने वाले उनके नए tablet Samsung Galaxy Tab A seven inch वाला ये tablet होने वाला है और ये बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च होगा और पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में आपको ये काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देता है, काफ़ी अच्छा कैमरा कॉम्बिनेशन देता है और स्टोरेज और रैम भी इसमें आपको काफ़ी सफिशियंट मिलती है। पर इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें क्योंकि ऐसी क्वालिटी टेक्निकल वीडियोज़ हम रोज़ लेकर आते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो के साथ में। दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस tablet के डिस्प्ले के साथ में और यहाँ पे आपको 7 इंच की एक कॉम्पैक्ट डिस्प्ले मिलती है फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ में और ये आती है आईपीएस एलसीडी पैनल के साथ में। यहाँ पे आपको जो कलर रिप्रोडक्शन मिलता है डिस्प्ले का वो काफ़ी अच्छा मिलता है, कॉन्ट्रास्ट लेवल, शार्पनेस लेवल काफ़ी अच्छे हैं और जो इसकी आउटडोर ब्राइटनेस है वो भी काफ़ी अच्छी होने वाली है, इसलिए आपको डायरेक्ट सनलाइट में भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ये एक 60 हर्ट्ज़ की स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में आएगा और डिस्प्ले के मामले में ये थोड़ा सा छोटा है पर काफ़ी अच्छा है। अगर बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें आपको क्वालकॉम Snapdragon 662 processor मिलेगा जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और ये 1.8 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है और इसमें आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी। आप इसमें पबजी मीडियम ग्राफिक्स पे आराम से खेल सकते हैं और छोटे मोटे कोई भी गेम इसमें आप आराम से खेल सकते हैं। रीडिंग पर्पज़ के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए या छोटे मोटे टास्किंग के लिए, वेब सर्फिंग के लिए एक बहुत ही अच्छा tablet बन जाता है जिसमें आपको कोई भी लैग या हैंग नहीं दिखेगा। अगर बात करें इसके कैमरास की तो यहाँ पर आपको पीछे की तरफ 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, सिंगल कैमरा, और आगे की तरफ 5 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। पीछे में आपको एक एलईडी फ्लैश लाइट भी मिलती है और सफिशिएंट लाइटिंग कंडीशन में काफ़ी अच्छी फोटोज़ क्लिक करता है। अगर बात करें सेल्फी की तो यहाँ पे आपको 5 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है जो काफ़ी अच्छे फोटोज़ क्लिक करती है। इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट नहीं मिलेगा, इसमें आपको साइड माउंटेड या फिर बैक वाला फिंगरप्रिंट मिल सकता है क्योंकि इसके बेजल्स बहुत कम होने वाले हैं। अगर बात करें इसकी बैटरी की तो इसके 5000 के आसपास की बैटरी आ सकती है, इक्यावन सौ बावन सौ एम एच की भी हो सकती है या फिर अड़तालीस सौ एम एच की भी हो सकती है और साथ में 15 वॉट का फास्ट चार्जर आपको बंडल्ड मिलता है। तीन जी बी की रैम मिलती है, सिक्सटी फोर जी बी की U F S two point one वाली स्टोरेज मिलती है और ये काफ़ी सफिशियंट है। जो कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी अच्छा है। तीन जी बी की रैम एक tablet में पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस रेंज की से कम में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर देती है। अगर बात करें इसकी कुछ और फीचर्स की तो यहाँ पे आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलता है, हेडफोन जैक मिलता है जिसका साउंड आउटपुट काफ़ी अच्छा है। इसमें आपको U S B type C मिलने वाला है और 15 वॉट के फास्ट चार्जर आपके tablet को बहुत अच्छे से चार्ज कर देगा 2 से 3 घंटे में कंप्लीट। अगर बात करें इसके ब्लूटूथ वर्जन की तो इसमें आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.0 मिलता है, डुअल वाईफाई बैंड का सपोर्ट मिलता है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर और फा-, 5 गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर, और साथ में एक फोर जी एल टी ई के सपोर्ट के साथ में आएगा जिसमें आप जियो की सिम लगा के भी इंटरनेट सर्फ कर सकते हैं और बाकी चीज़ें भी यूज़ कर सकते हैं। ये दोस्तों ये tablet Samsung Galaxy S seven और एस सेवन प्लस के साथ में लॉन्च हो सकता है इंडिया में कुछ पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास में। तो दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, शेयर करें हमारा वीडियो अपने दोस्तों के साथ में और बने रहें अगले वीडियो तक। Thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।